तमाम नेताओं के इंटरव्यू दिखाने के बाद आज हम एक व्यक्ति, ऐसे व्यक्ति से बात करने जा रहे हैं जो कांग्रेस की तो राजनीति करते हैं, कांग्रेस के जिला कांग्रेस कमेटी के महामंत्री हैं, साथ ही साथ जो जिला केमिस्ट संघ के अध्यक्ष भी हैं और प्रदेश स्तर पे पीआरओ हैं। तमाम मुद्दों को लेकर उनसे बातचीत करेंगे। मिश्रा जी, VocalTV पर आपका स्वागत है।
नमस्कार।
मिश्रा जी, सबसे पहला सवाल, जिला केमिस्ट संघ में आपको अध्यक्ष की एक महत्वपूर्ण जिम्मेदारी दी गई है, इस विषय में आप क्या कहेंगे?
देखिए, मैं जब से गरियाबंद जिला बना है तब से लगातार गरियाबंद जिला संगठन के पहले सचिव के रूप में काम किया और वर्तमान में पिछले दो कार्यकाल से जिला अध्यक्ष के रूप में काम कर रहा हूँ और लोगों का प्रेम इसलिए मेरे साथ है, लोगों का विश्वास है और इस बार तो निर्विरोध हमारी पूरी टीम, अध्यक्ष के अलावा पूरी टीम निर्विरोध हमारी चुन कर आई है, तो निश्चित रूप से लोगों के बीच में एक अच्छी स्वीकार्यता है मेरे विषय में।
महाराज, चूंकि आप नदी उस पार के छत्तीस गांव झाकरपारा से आते हैं, ये काफ़ी ग्रामीण बेल्ट है, ग्रामीण बेल्ट से महाराज वहां तक का सफर, इस बीच कितना मेहनत करना पड़ा?
मेहनत तो कर ही रहे हैं, कई साल लगभग बीस साल हो चुके हैं, नहीं कम हुआ ना, दो हज़ार, हाँ लगभग बारह तेरह साल हो गए हैं जिला संगठन में काम करते हुए। और किसी भी काम में संगठन में काम करने में मेहनत तो लगती है और ये स्वाभाविक है, मेहनत नहीं करेंगे तो कहीं पर भी स्थान किसी को भी नहीं मिलेगा, हमको भी नहीं मिलेगा।
अच्छा महाराज जी, प्रदेश स्तर पर पीआरओ की जिम्मेदारी आपको मिली है, आ, इसका कामकाज करने का तरीका कैसे होता है महाराज जी, थोड़ा हमारे दर्शकों को विस्तार से समझाएंगे।
देखिए, मूलतः ये केमिस्टों का संगठन है और पंजीकृत संस्था है हमारी और ये पूरे प्रदेश के लगभग तीस हज़ार केमिस्टों के हितों की चिंता करता है। दवाओं के उपलब्धता, दवाओं की गुणवत्ता और उसके साथ साथ हमारे केमिस्टों के हितों की सुरक्षा, हमारे जो ग्राहक हैं उनके हितों की सुरक्षा, ऐसे कई सारे मुद्दों पर हमारा संगठन काम करता है। और पर प्रमुख यही है कि कोने के कोने से कोने में हमारे जितना भी छत्तीसगढ़ के कोने कोने तक भी दवाइयों की बराबर उपलब्धता हो, ये हमारा पूरा प्रयास रहता है उसमें।
महाराज जी, काउंसिल के विषय में कुछ बताना चाहेंगे?
छत्तीसगढ़ फार्मेसी काउंसिल मुख्य रूप से फार्मासिस्टों के विषय में चिंता करता है। फार्मासिस्ट आप लोगों को पता ही होगा कि दवाइयों का जहाँ पर भी जिक्र आएगा या काम आएगा वहाँ पर फार्मासिस्ट का होना वैधानिक रूप से अनिवार्य है, चाहे वो हॉस्पिटल हो, शासन के हॉस्पिटल हो, प्राइवेट हॉस्पिटल हो, हमारे फार्मेसी शॉप्स हो, केमिस्ट शॉप जो बोलते हैं वो, चाहे एकेडमी के सेक्शन हो, कॉलेज में हो या जहाँ भी हो, हमारी जो डिग्रियाँ हैं D pharm, B pharm, M pharm, pharm D, ये सब डिग्रियाँ लेकर जो भी आते हैं और कार्य करते हैं वो हमारे फार्मेसी काउंसिल के पंजीयन का काम करता है, रेगुलेशन का काम करता है। हम उनके पंजीयन का काम करते हैं, हम कॉलेजों के रेगुलेशन का काम करते हैं। शिक्षा से लेकर के सारे विषय में हम चिंता करते हैं। Chhattisgarh pharmacy council pharmacy act उन्नीस सौ अड़तालीस की बेस्ड एक संस्था है जो शासन की संस्था है। राष्ट्रीय स्तर में पीसीआई होता है, फार्मेसी काउंसिल ऑफ इंडिया, और राज्य स्तर में स्टेट फार्मेसी काउंसिल हुआ करता है। तो उसी तरह छत्तीसगढ़ में भी छत्तीसगढ़ फार्मेसी काउंसिल है, जिसका अभी कुछ दिन पहले तक मैं सदस्य निर्वाचित हुआ था पूरे प्रदेश में चुनाव लड़ करके, और अभी पिछले पाँच तारीख को चुनाव हुआ जिसमें मैं प्रदेश अध्यक्ष निर्वाचित हुआ हूँ। और निश्चित रूप से ये सम्मान का विषय है, हमारे लोगों का विश्वास हो, उनका प्रेम और स्नेह है।
मान लीजिए पहली बार गरियाबंद जिले का कोई व्यक्ति पूरे जिले से प्रदेश स्तर पर उस बड़े पद पर गया है, तो उस पद में जाने के लिए कितना मेहनत करना पड़ा और उस पद में जाने के बाद आपकी जिम्मेदारियां कितनी बढ़ गई है?
तो जिम्मेदारियां बहुत हैं, क्योंकि <clears throat> जहाँ ये फार्मासिस्टों का पंजीयन से लेकर के और कॉलेजों के रेगुलेशन से लेकर के और सारे विषय की चिंता करना है, और बहुत सारे इसमें काम हैं, तो काम तो करने हैं, लेकिन जो आप पूछे कि यहाँ से लेकर के वहाँ तक पहुँचना, तो आप भी देख रहे हो कि उड़ीसा के बॉर्डर से मैं आता हूँ। बेसिकली मैं, हमारे पिताजी हेडमास्टर थे और हमारी माँ किसान थी, तो एक किसान परिवार, हमारे दादाजी भी किसान थे, तो एक किसान परिवार का मैं हूँ। और उसके बाद में मैंने फार्मेसी का प्रोफेशन या केमिस्ट का जो प्रोफेशन है वो मैंने तय किया। मैंने डिग्री भी ली फार्मेसी की, उसी आधार पर चुनाव लड़ने का मौका मिला। संगठन में काम करने के नाते पूरे प्रदेश में जितने फार्मासिस्ट हैं उनसे मेरा परिचय था, उन लोगों के बीच में मेरी अच्छी गुडविल थी, लोग मुझसे मुझ पर विश्वास करते थे, मेरे कामों पर विश्वास करते थे। इसी कारण से पूरे प्रदेश में जो चुनाव हुए उसमें अच्छे अंतर के साथ मुझे जीत मिली। और जीत मिलने के पश्चात जो अध्यक्ष का चुनाव होता है वो भी अपने आप में कठिन होता है, और उस चुनाव को भी मैंने जीता।
तो निश्चित रूप से ये बहुत बड़ी बात है। और आज तक जैसा आपने बताया कि गरियाबंद से आज तक कभी कोई फार्मेसी काउंसिल का सदस्य भी नहीं बना है। पहली बार ही मैं गरियाबंद ज़िले की ओर से फार्मेसी काउंसिल का सदस्य बना हूँ और सदस्य बनने के साथ ही पहली बार ही कोई आदमी अध्यक्ष बना है। अभी तक मेरे जैसा छोटे मध्यम वर्गीय परिवार का आदमी कोई काउंसिल का अध्यक्ष बना हो ऐसा मुझे जानकारी में नहीं है।
मिश्रा जी, ये तो संगठन को लेकर आपने तमाम विषयों को लेकर हमने बातचीत की। मिश्रा जी, एक सवाल आपसे और थोड़ा सा राजनीति को लेकर करना चाहूँगा। आप जिला कांग्रेस कमेटी के वर्तमान में महामंत्री हैं। मिश्रा जी, जिस तरह यादव समाज के जो प्रमुख हैं, जिलाध्यक्ष हैं, वो कहते हैं कि हमारे समाज का 80 परसेंट वोट बीजेपी में जाएगा, 20 परसेंट वोट, पंद्रह परसेंट वोट कांग्रेस में, तो पाँच परसेंट वोट आम आदमी पार्टी में। इसी तरह जो माली समाज के जो प्रमुख हैं नीलकंठ बीसी जी, उनका भी दावा है कि अस्सी परसेंट वोट बीजेपी में तो बीस परसेंट वोट कांग्रेस में। दोनों समाज प्रमुखों के बयान को किस रूप में आप देखते हैं?
नहीं, निश्चित रूप से माली समाज और यादव समाज इस क्षेत्र में चुनाव में प्रभावित करता है और करता आ रहा है। बाकी समाज भी करते हैं, पर कहीं ना कहीं माली समाज से थोड़ी सी दूरियाँ बढ़ी हैं। आपको भी याद होगा कि पूर्णचंद बीसी जी कांग्रेस में थे, नीलकंठ बीसी जी भी कांग्रेस परिवार के ही हैं, लेकिन किसी कारण से अब वो आज भाजपा में हैं और भाजपा के प्रति वो समर्पित हैं। और अच्छी बात है, अभी चुनाव का समय है, चुनाव के समय सभी अपने अपने दावे करेंगे। उन्होंने भी कहा होगा उनका अपना क्या तरीका है, किस किन आकलन के साथ उन्होंने ऐसा कहा है वो तो वही समझ पाएंगे। पर मेरा ऐसा मानना है कि कांग्रेस की जो सरकार है उसकी जो काम, लोगों तक पहुंच, समाज के हर वर्ग के लिए चिंता करना, हर वर्ग के लिए काम करना, वो है जो वो ज़रूर प्रभावित करेगा। और निश्चित रूप से लोग पुराने जो हमारे एक वो बनी हुई थी, धारणा बनी हुई थी कि नहीं वो कांग्रेस के लोग वोट नहीं करते हैं, लेकिन इस बार मुझे पूरा विश्वास है कि लोग वोट करेंगे और हमारे भूपेश बघेल जी मुख्यमंत्री जी का काम और हमारी पार्टी की विचारधारा इस बार लोगों को प्रभावित करेगी और निश्चित रूप से हम इस बार जीतेंगे।
अच्छा मिश्रा जी, मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जी ने देवभोग को नगर पंचायत बनाने की घोषणा कर दिया। उनकी घोषणा पर अमली जामा पहनाने का काम भी शुरू हो चुका है। मुख्यमंत्री जी ने देवभोग को लेकर अन्य और भी काम किए हैं। क्या आपको लगता है कि देवभोग को नगर पंचायत बनाने की बड़ी घोषणा को उन्होंने पूरा कर दिया है, जनता का भरोसा उन्होंने जीत लिया है, तो मुख्यमंत्री जी के कामकाज क्या जनता के दिलों में घर कर पाएगा और वो वोट में तब्दील हो पाएगा? आपको क्या लगता है?
नहीं, होना तो चाहिए, क्योंकि जिस तरह से इस विधानसभा क्षेत्र में कांग्रेस पार्टी का विधायक नहीं बन पाया, भाजपा के विधायक यहाँ पर रहे और आप सबको पता है कि कितने सक्रिय थे वो, और पिछले पंद्रह साल से ही भाजपा के यहाँ पर विधायक हैं, लेकिन उसके बाद भी भूपेश बघेल जी ने कोई भेदभाव नहीं किया। उन्होंने ये सोचा कि चाहे विधायक हो हमारा चाहे नहीं हो, लेकिन जो भी क्षेत्र है हर क्षेत्र का विकास होना चाहिए। तो उन्होंने विधानसभा क्षेत्र के लिए और खासकर देवभोग के लिए विकास कार्य में कोई कमी नहीं छोड़ी है। जो पंद्रह साल में सिर्फ बोलते रह गए भा-, भाजपा सरकार के लोग, चाहे वो नगर पंचायत के लिए हो, चाहे बिजली के लिए हो, चाहे वो अमली पदर के तहसील के लिए हो, चाहे झाखरपारा के लिए हो, तो वो सारे काम ऋषि झरन के लिए पर्यटन स्थल का काम किया मुख्यमंत्री जी ने, झाखरपारा को उप तहसील बनाया, नगर पंचायत का दर्जा दिया, सेनापाली के लिए बैंक का घोषणा किया है, अमली पदर को तहसील बनाया है, रोड सड़क बिजली 132 के भी आप सब देख ही रहे हैं जो भी हैं। तो मूलभूत जो समस्याएं थी इस क्षेत्र के लिए बहुत सारा काम मुख्यमंत्री जी ने किया है और <clears throat> जनता जनार्दन है, वो सारी चीज़ों को समझती है। मुझे पूरा विश्वास है कि हमारे सरकार के मुख्यमंत्री जी के नेतृत्व में किए हुए काम के लिए ज़रूर इस क्षेत्र की जनता विचार करेगी और ख़ास करके किसान वर्ग जो पहले घाटे में हुआ करते थे, आज आप देखिए रकबा भी बढ़ा है, किसान खुश भी है और किसान खेती करना भी चाहते हैं। बीच में तो लोग खेती करना छोड़ देना चाहते थे, अगर आपको भी जानकारी होगी इस बात की, लेकिन जब से हमारी सरकार की योजनाएं आई, अच्छे मूल्य पर, केंद्र के विरोध के बाद भी अच्छे मूल्य पर जो धान खरीदी हुई, लोगों के हर घर में उनके लिए पैसा पहुंचा है, सभी को अच्छा मूल्य मिला है, किसान खुश है। हमको पूरा विश्वास है कि इस क्षेत्र की जनता इस बार इन चीज़ों को समझेगी और निश्चित रूप से कांग्रेस का विधायक बनाएगी।
मिश्रा जी, आपको कहाँ लगता है पिछले तीन बार से आप लोग लगातार चुनाव हार रहे हैं या वनवास पर हैं, आखिर कहाँ पर चूक हो जाती है जिसके चलते आप लोग चुनाव हार जाते हैं?
चूक नहीं होती, कार्यकर्ता तो पूरे अपनी मेहनत से काम करता है, पर आप भी देख रहे होंगे कि पिछले बार के चुनाव में हमारे ही पार्टी के पूर्व विधायक बागी के रूप में हमारे सामने खड़े हो गए थे और उन्होंने जितना वोट हमारा काटा उसका एक चौथाई वोट भी अगर हमको मिला होता तो हम चुनाव जीत गए थे। तो हम चुनाव हारे नहीं हैं, चुनाव हम जीते हैं, लेकिन कहीं ना कहीं अपने ही लोग को हम ठीक से संभाल नहीं पाए और हमारे लोग अपने धीरज धैर्य नहीं रख पाए और पार्टी के खिलाफ जाके चुनाव लड़े। लेकिन वर्तमान में ऐसी स्थिति नहीं है, हमारी स्थिति बहुत ठीक है, हमारा संगठन पूरी तरह से मजबूत है।
हमारे मुखिया दीपक बैज जी और मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जी के नेतृत्व में पूरा संगठन कमर कस के इस बार तैयार है। इस बार ऐसी कोई चूक नहीं होगी और हम निश्चित रूप से चुनाव जीतेंगे।
तो ये थे बाकायदा Arun Mishra जी। उन्होंने अपने संगठन को लेके, संगठन के साथ साथ जो कांग-, जो, आ, जो कांग्रेस पार्टी से जुड़े हुए हैं, जिला कांग्रेस कमेटी के महामंत्री हैं, आ, तमाम मुद्दों को लेकर हमसे बातचीत की। उनका कहना है कि इस बार बिरनानगर को वनवास बिल्कुल समाप्त होगा और इस बार मुख्यमंत्री भूपेश बघेल के कामकाज के सहारे बिरनानगर की नैया पार लगेगी। कैमरा पर्सन गंधर्व बेसरा के साथ रविकांत तिवारी, Vocal TV, देवभोग।